Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। आज जो आपको हम बताने वाले हैं वह है शैम्पू के बारे में। जी हाँ, हर्बल शैम्पू। अगर आप जानना चाहते हैं हर्बल शैम्पू कैसे बनाएँ अपने घर में, और आप चाहते हैं कि ये जो मार्केट में मिलने वाले जो केमिकल्स वाले शैम्पू हैं उससे बन बचना चाहते हैं और अपने घर में शैम्पू बनाकर रखना चाहते हैं जिससे आपके बालों को कोई नुकसान ना हो, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैंने हर्बल शैम्पू बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए और इसे कैसे बनाते हैं इसके बारे में बताया है। हर्बल शैम्पू बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए उसके बारे में पहले आपको बता दूं। सामग्री है रीठा 50 ग्राम, आँवला 50 ग्राम, शिकाकाई 50 ग्राम, संतरा का छिलका 50 ग्राम, नागर थोथा, नागर मोथा, ठीक है, नागर मोथा भी 50 ग्राम, सोडियम लॉरेल सल्फेट 1 किलो ले लें। जी हाँ, अब बनाने की विधि, इसको कैसे बनाएंगे वो बता रहे हैं आपको। 1 से 5 तक की सामग्री जो हमने आपको बताई शुरू से, आपको ये डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख लीजिएगा। 1 से 5 तक की सामग्री को 1 लीटर पानी में रात भर के लिए भिगो, भिगो लें। सवेरे इसे इतना उबालिए कि इसकी जो मात्राएं जो भिगोए हुआ जो भी है 1 लीटर पानी में, इसको आप लीजिए और गैस पे रख के इसको इतना उबालिए कि ये केवल 250 ग्राम तक बच जाए। अब इसको कपड़े से छान लीजिए और सोडियम लारेल सल्फेट को भी इसमें अब मिला दीजिए। आपका शैम्पू बन के तैयार हो गया है। इसको आप किसी शीशी या किसी बॉटल में भर कर रख लें और इसे रेगुलर यूज़ में लाएं। और आपके बाल अगर झड़ते हैं, अगर आपके बाल में रूसी है या आपके बाल में चमक नहीं है, तो इस शैम्पू से आपको सभी चीज़ों में, सभी बीमारियों से बाल के छुटकारा मिल जाएगा और आपके बाल काले घने लंबे बने रहेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो और इस शैम्पू को बनाने में अभी आपको कोई भी दिक्कत आए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आप हमारा यूट्यूब चैनल gharelu upay तुरंत सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।